जैसे काम के करने और सोचने में काफ़ी डिफरेंस होता है, वैसे ही इन्वेस्टमेंट के बारे में सिर्फ सोचना और इन्वेस्टमेंट एक्चुअल में करना डिफरेंस उस जगह भी देखने को मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं Lloyds Steel Industries Limited company की ओर। कल शेयर 4.67 परसेंट बढ़कर 13.45 पर क्लोज हुआ। वैसे लास्ट वन मंथ में गिरावट जरूर देखने को मिली थी। एक नज़र अब दिसंबर एंड क्वार्टर रिजल्ट की ओर भी डाल लेनी चाहिए, चाहे फिर वो सेल्स को लेकर हो या फिर नेट प्रॉफिट को लेकर। वहीं कंपनी पर बोरोइंग्स 87 लैक्स से कम होकर सिर्फ 40 लैक्स की रह गई। दूसरी ओर कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो ही 17.4 करोड़ का अवेलेबल है। कुल मिलाकर हम इस कंपनी को डेट फ्री ही कंसिडर करेंगे। साथ ही कंपनी के डेटर डेज 157 डेज से कम होकर सिर्फ 46 डेज के रह गए। ये प्रोज के अंडर ही आता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखकर ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस दिखाई देता है। बाकी प्रोमोटर्स प्लेज्ड और अनप्लेज्ड परसेंटेज आपके सामने है। शेयर का करंट मार्केट प्राइस 13.4, बुक वैल्यू 1.28, जबकि स्टॉक फिलहाल 10.54 टाइम्स ट्रेड करता दिखा अपनी बुक वैल्यू से। इसका आरएसआई 39 जो कि मिड रेंज में ही दिखाई देता है और अभी ओवरबोर्ड जोन में भी नहीं है। कंपनी का डिटेल्ड बिजनेस आपके सामने है। मिनिमम कैपिटल के साथ और डाइवर्सिफिकेशन स्ट्रेटजी का यूज कर कंसिडर किया जा सकता है। बढ़ते हुए प्रॉफिट और सेल्स को देखकर ग्रोथ और एक्सपेंशन की उम्मीद भी की जा सकती है। लेकिन पेनी स्टॉक्स माना ज़्यादा रिस्की होते हैं, तो हमें हर एक पॉइंट को बारीकी से समझना चाहिए। स्लोली एंड ग्रेजुअली हम लेवल्स की भी उम्मीद कर सकते हैं। चाहे फिर ये कंपनी हो या फिर स्टॉक मार्केट में कोई अच्छा शेयर, टाइम और पेशेंस आपको देना ही पड़ेगा। कंपनी के फंडामेंटल्स में पॉजिटिव मैनर में करेक्शन जरूर देखने को मिले और ऐसी उम्मीद आगे भी रहेगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.